तो आप सभी को राम राम। तो कैसे आप लोग? तो इंडिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो न्यूज़ तो फॉलो नहीं करते, मगर उनको ये जानना रहता है कि कौन कौन सी नई इलेक्ट्रिक बाइक लॉन्च हो चुकी हैं, कौन कौन सी बाइक लॉन्च हो चुकी हैं और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर क्या अपडेट चल रही है। तो ये वीडियो मेरी अपडेट के ऊपर ही है कि कौन कौन से इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च हो चुके हैं, कौन कौन सी बाइक लॉन्च हो चुकी है और कौन सी कंपनी का क्या अपडेट चल रहा है। तो ये वीडियो एक तरह से अपडेट इन्फॉर्मेशन है कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर क्या चल रहा है, मतलब इलेक्ट्रिक मार्केट के अंदर। तो अगर आप लोग भी थोड़े ये थे कि भैया न्यूज़ नहीं पढ़नी हमें, बस वीडियो में पता चल जाए, तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी काम की है, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबी भी नहीं होने वाली। इसमें मैं जल्दी जल्दी बता दूंगा कौन कौन से इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च हो चुके हैं, उनकी प्राइस कितनी है और कौन कौन सी बाइक लॉन्च हो चुकी है और क्या कंपनी क्या कहने वाली है। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो जो पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर जो लॉन्च हो चुका है वो है okinawa का okhi 90। ये जो स्कूटर है ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है, जो कि okinawa की तरफ से एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। इसकी जो कीमत है वो एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये है, जो कि एक्चुअल प्राइस है, और इस पर आपको SUBSIDY मिलेगी, ऑब्वियसली बात है। okinawa okhi 90 का डिज़ाइन और स्टाइल है ये अपने आप में एक खास है और कंपनी का दावा है कि ये जो इलेक्ट्रिक स्कूटर है काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाला है। okinawa okhi 90 के अंदर आपको एलईडी हेडलाइट और एलईडी टेललाइट के साथ 16 इंच के बड़े अलॉय व्हील मिल जाते हैं और बड़े अलॉय व्हील के चलते स्कूटर देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और ये एक बाइक की तरह भी लगता है अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो। इस स्कूटर के अंदर आपको बहत्तर वोल्ट की बैटरी मिलती है, जो कि लिथियम आयन बैटरी होती है, जिसको आप लोग दो से तीन घंटे में फुल चार्ज कर सकते हो और ये एक बार फुल चार्ज होने पे 200 किलोमीटर की रेंज पकड़ सकती है और इसकी जो टॉप स्पीड है वो 90 किलोमीटर पर आवर्स की है। स्कूटर के अंदर built in navigation, digital speedometer, Bluetooth connectivity, USB charging port और 40 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। और इसके साथ बहुत सारे फीचर मिलते हैं जिसके बारे में मैंने काफ़ी डिटेल वीडियो बनाई हुई है, मतलब रिव्यू वीडियो बनाई हुई है। अगर आप लोग जानना है तो आप लोग जाकर देख सकते हो मेरे चैनल पे। तो बढ़ते हैं अपने वीडियो में आगे। तो जो अगला स्कूटर है जो लॉन्च हुआ है वो है Crayon का एनवी। Crayon मोटर्स ने इंडियन मार्केट के अंदर अपनी नई low speed electric scooter Envy को लॉन्च किया है। ये इंडियन मार्केट में कंपनी की दूसरी लो स्पीड मॉडल है। इसकी जो कीमत उन्होंने रखी है वो रखी है चौंसठ हज़ार रुपये। इस स्कूटर के अंदर आपको dual LED headlamp, LED tail light, digital speedometer, reverse gear, Bluetooth connectivity जैसे काफ़ी सारे फीचर मिल जाते हैं। और ये लो स्पीड स्कूटर है जैसे कि मैंने आपको बताया, तो इसकी स्पीड भी ज़्यादा नहीं है, पच्चीस किलोमीटर पर आवर्स की है। और इसकी स्पीड कम है तो ऑब्वियसली बात है इसे चलाने के लिए लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। और Crayon एनवी एक बार फुल चार्ज होने पे आपको एक सौ साठ किलोमीटर की रेंज देती है और इसके अंदर जो बैटरी लगी है वो लिथियम आयन बैटरी है और ये फुल चार्ज तीन से चार घंटे में हो जाती है। तो जो लिस्ट में अगली अपडेट है वो बाउंस इन्फिनिटी को लेके है कि इस कंपनी ने अपनी इस स्कूटर की टेस्ट राइड चालू कर दी है। बाउंस ने अपनी इन्फिनिटी ई वन की जो टेस्ट राइड है वो चालू कर दी है और चौदह नए शहरों में चालू कर दी है। और अब जो टोटल शहर हो गए हैं बाउंस इन्फिनिटी के टेस्ट राइड के लिए वो इक्कीस हो गए हैं ऑल ओवर इंडिया। और जो नए शहर कंपनी ने ऐड किए हैं वो हैं दिल्ली एनसीआर, गाजियाबाद, विजयवाड़ा, चेन्नई, कांचीपुरम, वडोदरा, सूरत, राजकोट, पलघर, नासिक, कलकत्ता, लखनऊ, मैसूर और हुबली।
मतलब ये और ऐड किए हैं टेस्ट राइड के लिए। तो अगर आप लोग भी इन शहरों में से कहीं हो तो आप लोग भी इसकी टेस्ट राइड ले सकते हो बुकिंग करा के। बाउंस इन्फिनिटी E1 को दो दिसंबर को लॉन्च किया गया था और इसकी डिलीवरी जो है कंपनी कह रही है मई में स्टार्ट कर देगी दो हज़ार बाईस के अंदर। इसकी जो प्राइस है वो सत्तर हज़ार के आसपास है, जो कि एक्चुअल प्राइस है। और इस स्कूटर पे आपको SUBSIDY मिलेगी और ये स्कूटर आप दो तरीके के खरीद सकते हो, बैटरी के साथ और बिना बैटरी के। बाउंस इन्फिनिटी E1 जो है ये एक बार फुल चार्ज होने पे आपको पचासी किलोमीटर की रेंज देगा, जो कि इको मोड में देगा। और अगर आप लोग उसको पावर मोड में चलाओगे तो इसे पैंसठ किलोमीटर की रेंज देगा। और इसकी जो टॉप स्पीड है वो पैंसठ किलोमीटर पर आवर्स की है। और कंपनी इसको पांच कलर ऑप्शन में अवेलेबल कराती है, जिसमें से है sporty red, pearl white, sparkle black, comet grey और डेजर्ट सिल्वर। तो जो अगली अपडेट है टू व्हीलर मार्केट के अंदर वो ये है कि होंडा टू व्हीलर की जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ गई है। होंडा मोटरसाइकिल ने अपनी टू व्हीलर को जो एक्सपोर्ट करने की जो एक माइलस्टोन है वो टच कर लिया है, जो कि है तीस लाख यूनिट का एक्सपोर्ट, वो भी टू व्हीलर्स का। इसके साथ कंपनी ने एक्सपोर्ट में सबसे बड़ी उपलब्धि हासिल की है। होंडा डियो स्कूटर कंपनी का सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करने वाला स्कूटर है। और कंपनी भी प्रेजेंट में उनतीस देशों में अट्ठारह मॉडल एक्सपोर्ट करती है। होंडा ने पहले पंद्रह लाख यूनिट का जो एक्सपोर्ट है दो हज़ार सोलह में किया था और अगले पंद्रह लाख यूनिट का जो एक्सपोर्ट है वो सिर्फ पाँच सालों में कर लिया है। तो अगली अपडेट ये है टू व्हीलर मार्केट के अंदर कि यामाहा कंपनी ने अपने वाई जेड एफ का नया अपडेट मॉडल ला दिया है आर थ्री. यामाहा की जो स्पोर्ट बाइक है Yamaha Y Z F R three अब नए रंग में अवेलेबल है आपके लिए। कंपनी ने इसे विविड ऑयल रंग में लॉन्च किया है, मतलब नया कलर ऐड किया है। इस बाइक के अंदर पहले से रेसिंग ब्लू और मिडनाइट ब्लैक अवेलेबल थे। नई रेंज के साथ अब तीन कलर ऑप्शन अवेलेबल हैं, आप तीन कलर में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। Yamaha Y Z F R three के अंदर तीन सौ इक्कीस सीसी का parallel twin liquid cool engine मिलता है आपको, जो दस हज़ार सात सौ पचास आर पी एम पे चालीस पॉइंट चार बी एच पी का पावर देता है और नौ हज़ार आर पी एम पे उनतीस पॉइंट चार न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इस बाइक के अंदर आपको छः स्पीड गियरबॉक्स मिल जाते हैं और इस बाइक के अंदर आपको L E D lighting, L C D instrument cluster और ए बी एस जैसे काफ़ी फीचर मिल जाते हैं।
तो आप लोगों ने जो जो इलेक्ट्रिक स्कूटर देखे वो सभी लॉन्च हो चुके हैं और बाउंस इन्फिनिटी अपनी टेस्ट राइड देना स्टार्ट कर चुकी है। तो अगर आप लोग इसके आसपास हो तो आप लोग इसकी टेस्ट राइड ले सकते हो और डिसाइड कर सकते हो कि आपको इन्फिनिटी लेनी है नहीं लेनी है या कोई और इलेक्ट्रिक स्कूटर लेना है। क्योंकि जब तक आप टेस्ट राइड नहीं लेते किसी भी टू व्हीलर का तो आपको अंदाज़ा नहीं मिलता कि चलाने में कैसी है। चाहे दुनिया भर क्या कहती रहे कि कैसी है, अच्छी है, बुरी है, जो भी है, चाहे मैं भी कहता रहूँ कि मेरे को अच्छी लगती है जो भी है, मगर जब तक आप लोग खुद नहीं चलाते ना, आप लोगों को समझ नहीं आती कि कहाँ दिक्कत आ रही है। तो जब भी आप लोग चाहे गाड़ी लो, बाइक लो, कुछ भी लो, एक बार टेस्ट राइड जोड़ लो ताकि आप लोगों को समझ में आए कि हाँ आपके हिसाब से है या नहीं है। बाकी अगर आप लोगों को बाइक कार से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए या पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, आपकी स्क्रीन पे आ ही रहा होगा, और अगर चाहो तो फॉलो भी कर सकते हो, आपके ऊपर सब कुछ, कोई जोर नहीं है। मगर यहाँ पे आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा यूट्यूब पे, क्योंकि यहाँ मैं अपडेटिव इन्फॉर्मेशन डालता रहता हूँ और डेली बेसिस पे डालता हूँ, तो आपको भी डेली बेसिस पे इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी, चाहे बाइक्स हो चाहे स्कूटर हो।
तो ये, ये तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा, क्योंकि यहीं से मेरे को थोड़ी सी मोटिवेशन मिलती है कि हमारे लोग जुड़े हुए हैं तो उनके लिए कुछ करना है और अच्छे से करना है। तो बाकी इस वीडियो से भी इतना है। अगर वीडियो अच्छी लगी, मीठे लगी तो आपको पता है क्या करना है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब। तो मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।